वैसे पिछले एक साल से इंडिया में बहुत सारे कार ब्रांड्स बढ़ोतरी करते ही जा रहे हैं सेल्स फिगर के मामले में, लेकिन इस बार जून 2024 में कुछ उथल पुथल कुछ ब्रांड्स के लिए भाई देखने को मिली है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं top ten selling car brands के बारे में इन जून 2024। लेकिन इसमें ना थोड़ा नाइन समझना, आप टॉप नाइन समझना, क्योंकि लास्ट में एक दो ब्रांड होते हैं उनके ए सेल्स फिगर नहीं आए, नाइन्थ वाले का आ गया है। तो चलो दोस्तों बात करते हैं। जैसे नाइन्थ पोजीशन पे बैठी है, जो नाइन्थ पोजीशन पे कार ब्रांड बैठा है वो टेंथ पोजीशन में भी हो सकता है अगर स्कोडा और वोल्क्सवैगन का सेल्स फिगर आ गया होता अभी तक। लेकिन अगर हम बात करें अभी जो बैठी है नाइन्थ पोजीशन में वो है भाई निसान, इसकी 2107 यूनिट्स भी किया है। और ये आपके सामने है दोस्तों, ये सिर्फ सिर्फ मैग्नेट के बलबूते में है और कुछ नया लेके आ ही नहीं रहे। लेकिन खुशखबरी ये है कि कुछ दिन पहले ही निसान वालों ने एक्सट्रेल का भाई टीजर दिखा दिया था और इसमें काफ़ी हद तक चांस है भाई उसमें प्री फेसलिफ्टेड मॉडल भाई इंडिया में लेके आएंगे, जो बाहर फेसलिफ्टेड है वो नहीं लेके आएंगे। लेकिन निसान वालों वही ले आओ, थोड़ा अपनी सेल्स फिगर बढ़ाओ, थोड़ा अपनी अपनी जो पैसेंजर व्हीकल्स की लाइन है भाई बढ़ाओ यार, एक मैग्नेट बैठी हुई है सिर्फ। एट्थ पोजीशन पे बैठी है एम जी मोटर्स या कहे J S W M G Motors, क्योंकि जे एस डब्ल्यू ने आपको पता है 51% स्टेक एक्वायर कर रखा है और इसकी जून 2024 में यूनिट बिकी है वो है 4644 यूनिट्स। और एम जी अगर ये अपनी सेल्स भाई बढ़ा सकती है, अगर ये कुछ मतलब कि सात आठ लाख के बजट में एक आइस इंजन वाली गाड़ी लेके आ जाए, एम जी कॉमेट ई वी नहीं। सेवन्थ पोजीशन पे बैठी है होंडा मोटर्स, इसकी 4804 यूनिट्स बिकी है। लेकिन दोस्तों खास बात यह है कि इसकी जो एक्सपोर्ट हुई है वो लगभग लगभग भाई डोमेस्टिक सेल्स के भाई बराबर ही है। ऐसा तो भाई कभी होता ही नहीं कार ब्रांड्स में जो इंडिया में काम करते हैं, लेकिन होंडा मोटर्स ने भाई ये कमाल कर दिया। और भाई इनकी सेल्स बढ़ सकती है अगर वो जो फेस लिफ्टेड वाला अमेज का जो प्लान चल रहा है, टेस्टिंग चल रही है, वो जल्दी जल्दी लॉन्च कर दे, क्योंकि अमेज भाई एक अच्छा प्रोडक्ट है। सिक्स्थ पोजीशन पे बैठी है किया मोटर्स, इसकी 18,094 यूनिट्स बिकी है जून 2024 में और इसकी पिछले साल जून 2023 के मुकाबले ज़्यादा सेल्स हुई है, इसमें तो कोई शक की बात नहीं है। और इन सेल्स फिगर्स में से नौ से साढ़े नौ हज़ार की यूनिट्स तो सिर्फ इनकी न्यू किया सोनेट ने ही निकाल दी है। जी हाँ दोस्तों, सेल्टोस से ज़्यादा तो भाई सोनेट ने भाई कमाल कर दिया है, फेस लिफ्टेड सोनेट ने। फिफ्थ पोजीशन पे बैठी है टोयोटा, इसकी 25,752 यूनिट्स बिकी है। और भाई टोयोटा मोटर्स तो भाई कमाल करती ही जा रही है। एक तो ये मारुति की गाड़ियाँ उठा उठा के छाप के ले भाई टेजर, ले भाई ग्लांजा, ले भाई अर्बन क्रूजर, चलो बंद होगी है। पर इनकी जो इनोवा हाई क्रॉस, इनकी फॉर्च्यूनर ने तो भाई कमाल कर रखा है, इनका अपना प्रोडक्ट है, इतनी महंगी है तब भी भाई तबाह करके सेल्स होती है। तो टोयोटा वालों आपको सलाम है, अपनी गाड़ी एक लेके आओ, आपकी और ज़्यादा हो जाएगी। फोर्थ पोजीशन पे बैठी है महिंद्रा, इसकी 40,022 यूनिट्स बिकी है। लेकिन दोस्तों अगर इसकी एक्सपोर्ट्स मिला तो भाई बहुत ज़्यादा सेल्स इनकी भाई बन जाती है। लेकिन महिंद्रा का प्रोडक्ट भाई बढ़ते ही जा रहे हैं, आगे बढ़ते ही जा रहे हैं सेल्स के मामले में, चाहे इनकी एक्स you seven hundred हो, थार हो, स्कॉर्पियो एन हो या इनकी latest launch X U V three X हो क्यों ना हो। और इसके अलावा जो इनके फ्लॉप प्रोडक्ट थे जैसे T U V three W, उनको भी लेजेंडरी नाम देके, बोलेरो नियो जैसे नाम देके महिंद्रा ने इनको भी सक्सेसफुल भाई बना दिया है। महिंद्रा की जो मार्केटिंग स्ट्रेटजी है उसको तो भाई सलाम देना ही पड़ेगा। और महिंद्रा जिस हिसाब से बढ़ रहा है, टाटा को भाई थोड़ी टेंशन लेनी ही पड़ेगी। थर्ड पोजीशन में बैठी है टाटा मोटर्स, इसकी 43,524 यूनिट्स बिकी है। मैं इसलिए कह रहा था भाई टेंशन लेनी चाहिए टाटा मोटर्स को, क्योंकि जहां महिंद्रा की सेल्स जो फिगर है वो भाई बढ़ता ही जा रही है, वैसे ही टाटा मोटर्स भाई अपनी अपग्रेडेशन तो भाई गाड़ियों को दे रहा है, न्यू गाड़ियाँ ला रहा है, लेकिन उनकी जो सेल्स फिगर है वो कहाँ जहाँ पचास हज़ार के आसपास पहुँच रहे थे, हुंडई को ओवरटेक कर रहे थे, अब वो भाई नीचे आ आके चालीस हज़ार में के आसपास भाई आ चुके हैं। अब उनको महिंद्रा के साथ भाई टक्कर करना पड़ रहा है। तो टाटा मोटर्स को एक बार खुद अपनी मार्केटिंग स्ट्रेटजी या अपने कस्टमर से फीडबैक लेना चाहिए कि क्यों भाई कस्टमर्स कम क्यों हो रहे हैं, और उस हिसाब से भाई टाटा मोटर्स को भाई काम करना चाहिए ताकि ये दोबारा हुंडई को टक्कर देने के लिए ऊपर पचास हज़ार वाले सेल्स फिगर तक भाई पहुंच पाए। सेकंड पोजीशन पे बैठी है हुंडई, इसकी 50,103 यूनिट्स बिकी है। और हुंडई अपने पिछले साल ही कहे या फिर पिछले महीने करे, हमेशा पचास हज़ार की सेल्स फिगर के आसपास भाई हमेशा बड़े प्यार से भाई पहुंच ही जाता है। और अगर इनकी जब जब सेल्स चालीस हज़ार के आसपास आई है तब भाई सारे ही सारे ब्रांड्स की भाई डाउन हुई है। लगता है मतलब उस टाइम भाई मार्केट ऐसा चल रहा था कि भाई हुंडई की सेल्स डाउन होगी, वैसे पचास हज़ार के आसपास तो भाई रह जाती है इनकी सेल्स। और फर्स्ट पोजीशन पे बैठी है हमेशा की तरह रहने वाली मारुति सुजुकी। और इतने साल हो गए, पंद्रह से बीस साल हो गए, लेकिन अभी तक मारुति सुजुकी का कोई तोड़ नहीं दे पाया सेल्स के मामले में। हाँ, एक दो इनके जो प्रोडक्ट्स हैं उनको तो भाई टक्कर दे रहे हैं, एक एक प्रोडक्ट के बारे में बात करें, लेकिन ओवरऑल सेल्स फिगर के मामले में अभी तक मारुति सुजुकी का तोड़ नहीं आ पाया है। और इसकी जून 2024 में जो यूनिट बिकी है वो है भाई one lakh thirty seven thousand one hundred and sixty units. और अगर भाई आपको सेल्स फिगर जान के थोड़ी खुशी मिली है, आपको थोड़ा सा मन किया हाँ भाई ये ब्रांड अच्छा कर रहा है, तो बड़ी जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दो। और अगर चैनल पे नए आए हो तो भाई justROCK चैनल को भाई सब्सक्राइब भी कर दो। So be happy, be safe, bye.